नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Buddha Purnima के दिन गंगा नदी में स्नान के लिए उमड़ी श्रद्धालुओं की भीड़। बिहार प्रशासनिक सेवा के दो अधिकारियों का तबादला। बिहार के मेडिकल कॉलेजों की अब सुधरेगी सेहत, 6-7 मई को लगेगा साहित्यकारों का Mahakumbh. डब्ल्यूटीसी फाइनल से पहले टीम इंडिया के लिए बढ़ी मुश्किलें। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Buddha Purnima के दिन गंगा नदी में स्नान के लिए उमड़ी श्रद्धालुओं की भीड़। आज वैशाख महीने का Buddha Purnima और साथ ही बुद्ध जयंती भी है। इसके अलावा आज साल का पहला चंद्र ग्रहण भी लगने वाला है। हालांकि चंद्र ग्रहण भारत देश में नहीं दिखाई देने वाला, इसलिए इसका हमारे देश पर कोई असर भी नहीं पड़ेगा। वहीं अगर हम बात करें Buddha Purnima की, तो आज Buddha Purnima के अवसर पर गंगा नदी में स्नान करने के लिए श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ी हुई है। सुबह से ही श्रद्धालु स्नान करने के लिए घाटों पर पहुंच रहे थे। मालूम हो क्या श्रद्धालुओं के द्वारा गंगा में स्नान करके सुख शांति समृद्धि की कामना की जाती है। वहीं आज Buddha Purnima के अवसर पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा सभी को शुभकामनाएं देते हुए कहा गया है कि Buddha Purnima के पावन अवसर पर प्रदेश एवं देशवासियों को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। भगवान बुद्ध के जीवन दर्शन से हमें प्रेम, शांति, सद्भाव, त्याग, अहिंसा एवं संयम जैसे गुणों को अपनाने की प्रेरणा मिलती है। उनका जीवन हम सभी के लिए आदर्श है। भगवान बुद्ध के बताए हुए अष्टांगिक मार्ग पर चलकर मनुष्य सम्यक और संतुलित जीवन यापन करने में सक्षम हो सकता है। भगवान बुद्ध की शिक्षा को आत्मसात कर हम आपसी प्रेम और सद्भाव की भावना को और मजबूत करें। बिहार प्रशासनिक सेवा के दो अधिकारियों का तबादला। सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि बिहार सरकार के द्वारा बिहार प्रशासनिक सेवा के द्वारा दो अधिकारियों को स्थानांतरित कर दिया गया है। बता दें कि जिन अधिकारियों को स्थानांतरित किया गया है उनमें लघु जल संसाधन विभाग के संयुक्त सचिव प्रवीण कुमार और कला संस्कृति विभाग के संयुक्त सचिव तारिक इकबाल का नाम शामिल है। बता दें कि लघु जल संसाधन विभाग के संयुक्त सचिव प्रवीण कुमार को परिवहन विभाग में संयुक्त सचिव बनाया गया है और साथ ही लघु जल संसाधन विभाग के संयुक्त सचिव के रूप में भी अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। वहीं कला संस्कृति विभाग के संयुक्त सचिव तारिक इकबाल को आपदा प्रबंधन विभाग का संयुक्त सचिव बनाया गया है और साथ ही कला एवं संस्कृति विभाग के संयुक्त सचिव का अधिक प्रभार भी दिया गया है। बिहार शिक्षक बहाली परीक्षा का ऐसा होगा पैटर्न। अगर आप भी बिहार में टीचर बनने की इच्छा रखते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि BPSC यानी कि बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित की जाने वाली बिहार शिक्षक बहाली परीक्षा का प्रारंभिक परीक्षा एक ही चरण में लिया जाएगा, जिसमें चार विकल्पों वाले केवल वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएंगे। हालांकि नेगेटिव मार्किंग को लेकर अब तक कोई योजना नहीं बनाई गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह परीक्षा प्रधान शिक्षक और प्रधानाध्यापक नियुक्ति परीक्षा की तरह ही होगी और जल्द ही इसको लेकर आयोग के द्वारा विस्तार से जानकारी भी दी जाएगी। इसके साथ ही आयोग की ओर से यह भी जानकारी दी गई है कि इसका विज्ञापन मई के अंत तक आएगा और उसके बाद एक महीना अभ्यर्थियों को आवेदन करने और उसमें हुए त्रुटि को सुधार करने के लिए दिया जाएगा। मालूम हो कि ऑनलाइन आवेदन जून अंत तक लिया जाएगा और परीक्षा अगस्त महीने में होने की संभावना जताई गई है।
Bihar के मेडिकल कॉलेजों की अब सुधरेगी सेहत। Bihar के सभी मेडिकल कॉलेजों अस्पताल में सुधार आ सके, इसको लेकर बीते दिन Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा मिशन 60 के अंतर्गत मिशन परिवर्तन की लॉन्चिंग की गई और साथ ही मेडिकल कॉलेजों को इलाज का टास्क देकर कहा कि जिस कॉलेज में जितने मानव बल है उसका भरपूर उपयोग किया जाए। अब ऐसा बहाना नहीं चलेगा कि नर्स और अन्य स्टाफ मौजूद है लेकिन फिर भी काम नहीं हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। उन्होंने कहा कि एक महीने के बाद एक बार फिर से मेडिकल कॉलेजों अस्पतालों की समीक्षा की जाएगी और यह आकलन किया जाएगा कि कार्यशैली, व्यवस्था और इलाज की दिशा में कितना बदलाव किया गया है। इसके अलावा यह भी निर्देश दिया गया है कि हर दिन इवनिंग राउंड सुनिश्चित किया जाए और कम से कम असिस्टेंट प्रोफेसर स्तर के डॉक्टर वार्ड में राउंड लगाए जाए। साथ ही अस्पतालों में 611 प्रकार की आवश्यक दवाएं भी उपलब्ध करवाई जाए। Bihar में नगर निकाय चुनाव के तीसरे चरण का कार्यक्रम घोषित। राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा बीते दिन राज्य के 21 जिलों के 31 नगर निकायों में होने वाले नगर निकाय चुनाव के दूसरे चरण का कार्यक्रम घोषित कर दिया गया है। बता दें कि घोषित किए गए कार्यक्रम के अनुसार मतदान 9 जून को किया जाएगा, वहीं मतगणना का कार्य 11 जून को होगा। बता दें कि कार्यक्रम के घोषित होने के साथ ही सभी संबंधित क्षेत्रों में आदर्श आचार संहिता लागू कर दी गई है। बता दें कि जिन नगर निकायों में चुनाव हो रहा है उनका कार्यकाल जून 2023 को समाप्त होने वाला है। बता दें कि आयोग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अधिसूचना 9 मई को जारी की जाएगी और फिर 17 मई तक पूर्वाह्न 11 बजे से 3 बजे तक नामांकन पत्र दाखिल किए जाएंगे। नामांकन पत्रों की जांच 18 से 20 मई तक की जाएगी। वहीं नामांकन पत्र वापस लेने का समय 21 से 23 मई के बीच निर्धारित किया गया है और फिर 24 मई को अंतिम रूप से चुनाव में शामिल उम्मीदवारों की सूची और उन्हें चुनाव चिन्ह दिए जाएंगे। Sudan में फंसे नौ Bihari मजदूर लाए गए Patna. बीते दिन देर रात करीब 9 से 10 बजे के बीच इंडिगो के विमान से Sudan में फंसे Bihar के नौ मजदूरों को राज्य सरकार की ओर से किए गए खर्च पर दिल्ली एयरपोर्ट से Patna एयरपोर्ट लाया गया है। बता दें कि नौ मजदूरों से आठ मजदूर ऐसे थे जो पश्चिम चंपारण से हैं, तो वहीं एक मजदूर दानापुर के नासरीगंज का निवासी है। मालूम हो कि Sudan से आए मजदूरों के द्वारा बताया गया कि उनकी स्थिति वहां बहुत खराब थी, बिजली पानी की भी काफी दिक्कत थी और साथ ही खाने पीने के सामान भी नहीं मिल रहे थे। हालांकि अब उन्हें खुशी है कि वह अपने घर वापस लौट आए हैं। बता दें कि देश के जो भी लोग Sudan में फंसे हैं उन्हें दिल्ली, कोलकाता, मुंबई एयरपोर्ट पर लाया जा रहा है। Kerala police ने Patna पहुंचकर दो साइबर ठग को किया गिरफ्तार। Bihar में लगातार साइबर अपराधियों की संख्या में वृद्धि होती जा रही है। आए दिन हमें साइबर ठग से जुड़ी कुछ न कुछ घटनाएं सुनने को मिलती रहती हैं। बता दें कि अब Kerala police Bihar की राजधानी Patna पहुंची और दो साइबर ठग को अपनी गिरफ्त में लिया है। मालूम हो कि बीते दिन Kerala police Patna पहुंची और पीरबहोर थाना की मदद से दो साइबर ठग को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए गए साइबर ठग की पहचान तेईस वर्षीय सूरज कुमार और इक्कीस वर्षीय अमन कुमार के रूप में की गई है। दरअसल इन ठगों के द्वारा केरल के लोगों को चूना लगाया जा रहा था, जिसकी पुख्ता जानकारी Kerala police को मिली, जिसके बाद Kerala police के द्वारा बिना समय गंवाए दोनों ठगों को गिरफ्तार किया गया है। मालूम हो कि Kerala police के अनुसार इन ठगों के द्वारा मीरा नाथ नामक शिक्षक के अकाउंट से 25 फरवरी को लाखों रुपए धोखे से निकाल लिए गए थे। अब फिलहाल पुलिस के द्वारा कागजी कार्रवाई पूरी कर इन्हें केरल ले जाने की तैयारी की जा रही है।
बोधगया में बुद्ध जयंती समारोह का राज्यपाल ने किया उद्घाटन। आज यानी कि 5 मई को बुद्ध जयंती है। ऐसे में आज बिहार के बोधगया में स्थित विश्व धरोहर महाबोधि मंदिर समेत अलग अलग स्थानों पर कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। मालूम हो कि बुद्ध जयंती के अवसर पर महाबोधि मंदिर में विशेष अनुष्ठान और विश्व शांति प्रार्थना के साथ दो हजार पाँच सौ सड़सठवीं बुद्ध जयंती मनाई जा रही है, जहाँ मुख्य अतिथि के रूप में बिहार के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर शामिल हुए और राज्यपाल के द्वारा ही इस कार्यक्रम का उद्घाटन भी किया गया। इसके साथ ही यहाँ राज्यपाल के द्वारा स्मारिका प्रज्ञा का विमोचन भी किया गया। वहीं इस एक घंटे के कार्यक्रम के बाद बौद्ध भिक्षुओं को कालचक्र मैदान पर बनाए गए पंडाल में संघदान यानी भोजन दान दिया गया और फिर उसके बाद श्रद्धालुओं के बीच भोजन दान किया गया। बुद्ध जयंती को लेकर आज सुबह 80 फीट विशाल बुद्ध प्रतिमा के साथ आकर्षक धम्म यात्रा भी निकाली गई। छह सात मई को लगेगा साहित्यकारों का महाकुंभ। छह और सात मई को बिहार हिंदी साहित्य सम्मेलन लगने वाला है, जिसका उद्घाटन बिहार के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा किया जाएगा। वहीं समापन सह सम्मान समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में बिहार विधानसभा के अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी शामिल होंगे। मालूम हो कि सम्मेलन में देश भर के साहित्यकारों का जुटान होने वाला है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस कार्यक्रम को लेकर सम्मेलन के अध्यक्ष डॉक्टर अनिल सुलभ के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार यह बयालीसवां महाधिवेशन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की पुण्य स्मृति दिवस के 60 वर्ष पूरे होने पर समर्पित है। मालूम हो कि इस कार्यक्रम के पहले दिन यानी कि 6 मई को शाम 6 बजे से सांस्कृतिक उत्सव का आयोजन किया जाएगा। हालांकि उससे पहले दो वैचारिक सत्र आयोजित किए जाएंगे। वहीं दूसरे दिन भी वैचारिक सत्र होंगे और फिर विराट कवि सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। 200 करोड़ रुपए से international level का बनेगा बिहार का यह स्टेशन। केंद्र सरकार की तरफ से जारी 200 करोड़ रुपए की लागत से रेलवे के द्वारा बिहार के बापूधाम मोतिहारी रेलवे स्टेशन को अंतर्राष्ट्रीय स्तर का स्टेशन बनाने का काम किया जा रहा है। बता दें कि रेलवे की ओर से बहुमंजिले प्लेटफॉर्म भवन बनाने की तैयारी की जा रही है। वहीं मिली जानकारी के अनुसार इस स्टेशन पर प्लेटफॉर्म की लंबाई 80 मीटर की बनाई जाएगी। इस कार्य का शुभारंभ किया जाए, इसके लिए पूर्वी चंपारण के सांसद पूर्व केंद्रीय कृषि मंत्री के द्वारा रेलवे स्टेशन परिसर का निरीक्षण किया गया और साथ ही इस बात पर भी विचार किया गया कि रेल का परिचालन निर्बाध गति से हो और यात्रियों को किसी प्रकार की कोई परेशानी न हो। मालूम हो कि स्टेशन के निर्माण के लिए टेंडर जारी कर दिया गया है। वहीं जून महीने में इसके निर्माण कार्य के शुरू होने की संभावना जताई गई है। एनटीए ने जारी किया NEET UG admit card. बीते दिन एनटीए यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा 7 मई को आयोजित होने वाली NEET UG 2023 की परीक्षा के लिए admit card जारी कर दिया गया है। ऐसे में अभ्यर्थी अपना admit card अपने एप्लीकेशन नंबर और जन्मतिथि की मदद से आधिकारिक website NEET dot N T A dot N I C dot in पर जाकर अपना admit card डाउनलोड कर सकते हैं। बता दें कि यह परीक्षा दोपहर दो बजे से शुरू हो जाएगी। ऐसे में परीक्षार्थियों को दोपहर डेढ़ बजे से पहले रिपोर्ट करना होगा। वहीं परीक्षा में उपस्थित होने वाले सभी परीक्षार्थियों को नीट ड्रेस कोड का पालन करना होगा और अगर परीक्षार्थी पारंपरिक पोशाक पहनकर जाते हैं तो उन्हें परीक्षा केंद्र पर दोपहर साढ़े बारह बजे तक रिपोर्ट करना होगा। मालूम हो कि परीक्षार्थियों को परीक्षा केंद्र पर admit card के साथ अपनी एक रंगीन फोटो जो आवेदन के समय दिया गया होगा उसे लेकर जाना होगा।
तेजस्वी यादव ने देखी बिहारी फिल्मकारों की बनाई मूवी जैक्सन हॉल्ट। बीते दिन Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा बिहारी फिल्मकारों की बनाई मूवी जैक्सन हॉल्ट को देखा गया। बता दें कि यह फिल्म उन्होंने Bihar से ताल्लुक रखने वाली नीतू चंद्रा और उनके फिल्मकार भाई नितिन चंद्रा के साथ देखा। मालूम हो कि इस फिल्म को निर्देशित भी नितिन चंद्रा के द्वारा ही किया गया है। वहीं इस मूवी को लेकर तेजस्वी यादव के द्वारा खूब तारीफ की गई और सभी को शुभकामनाएं भी दी गई। बता दें कि यह फिल्म मैथिली भाषा में बनाई गई है और इसकी शूटिंग भी Bihar के मधुबनी में की गई है। मालूम हो कि इस फिल्म का निर्माण चंपारण टॉकीज के बैनर तले किया गया है, जिसमें स्थानीय कलाकारों को भी मौका दिया गया है। Bihar के तांत्रिक ने अमिताभ बच्चन के रिश्तेदारों के साथ की ठगी। Bihar के तांत्रिक के द्वारा बॉलीवुड के स्टार अमिताभ बच्चन के एक रिश्तेदार से करोड़ रुपए की ठगी कर ली गई है। बता दें कि इस मामले को लेकर बीते बुधवार को दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच की टीम Bihar पहुंची और फिर दरभंगा के बहेरा थाना क्षेत्र अंतर्गत सजुआर गांव पहुंचकर जांच पड़ताल की गई। हालांकि इस जांच पड़ताल के दौरान इस मामले के अपराधी को गिरफ्तार कर लिया गया है। बता दें कि मेरी जानकारी के अनुसार अमिताभ बच्चन के परिवार के द्वारा पिछले साल दिसंबर के महीने में ठगी का मामला दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच के पास दर्ज कराया गया था, जिसको लेकर तीन आरोपी की गिरफ्तारी की गई है, जिसमें से एक का नाम अवनीश चंद्र झा है। इसे तांत्रिक और गुरुजी के नाम से भी जाना जाता है। डब्ल्यूटीसी फाइनल से पहले टीम इंडिया के लिए बढ़ी मुश्किलें। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल के पहले टीम इंडिया की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। बता दें कि पहले जहां चोट के चलते जसप्रीत बुमराह और ऋषभ पंत टीम का हिस्सा नहीं है और साथ ही सलामी बल्लेबाज केएल राहुल भी अब अपनी चोट की वजह से ipl 2023 के सोलहवें सीजन से बाहर हो चुके हैं और साथ ही यह भी आशंका बन गई है कि वह डब्ल्यूटीसी में खेल नहीं पाएंगे। वहीं दूसरी ओर अब उनादकट भी इस लिस्ट में शामिल हो गए हैं। इसके अलावा अब उमेश यादव और शार्दुल की फिटनेस भी सवालों के घेरे में आ गई है। बता दें कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार उमेश और शार्दुल पूरी तरह से फिट नहीं है, जिस वजह से डब्ल्यूटीसी फाइनल में टीम इंडिया को दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। हालांकि अभी भारतीय टीम के पास कुछ समय है अपने इस दिक्कत को सुलझाने का। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी शुक्रवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी Patna में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव सात एक रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो तीन रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मोटू रंगीला, रंजीत मिश्रा, सुशील कुमार मोदी, सुशील कश्यप, शंकर मुखिया, गजेंद्र कुमार दास, पी के पासवान, के के सिन्हा, मोहम्मद सकीर हुसैन, कन्हैया कुमार, अनवर करीम खान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार राज्य में साइबर क्राइम पर रोक लगाने के लिए सरकार की ओर से क्या-क्या कदम उठाए जाने चाहिए? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं।
आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।